घमंड और पेट यह जितना ज़्यादा बढ़ता जाता है, इंसान चाह करके भी किसी को गले नहीं लगा पाता। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिष आचार्य वासुदेव मिश्रा आपका अपने channel Bhavishywani-Power Of The Lord में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का यह ज्योतिष का कार्यक्रम आप लोगों के लिए, मकर राशि वालों के लिए बेहद ही ज़्यादा खास कार्यक्रम साबित होने वाला है। जैसा कि आपने थंबनेल में स्पष्ट रूप से देख ही लिया होगा कि मंगल का तांडव देखेगी दुनिया, आपकी किस्मत होगी सातवें आसमान पर। भाग्य और सफलता की ऐसी सीढ़ी आज तक नहीं देखी होगी। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल ठीक सुना, कुछ ऐसा ही अब आपको अपने जीवन काल में देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि सेनापति मंगल महाराज का राशि परिवर्तन हो चुका है। जी हाँ, 28 दिसंबर 2023 की प्रातः लगभग तीन बज के दो मिनट पर भूमिपुत्र मंगल अपनी वर्तमान खुद की vrisgchik rashi को छोड़ करके देवगुरु बृहस्पति की मूल त्रिकोण राशि धनु राशि में प्रवेश कर चुके हैं, जहां पर आने वाले साल 2024 के फरवरी महीने की 5 तारीख तक गोचर करेंगे। उसके पश्चात फिर से राशि परिवर्तन करके अपनी उच्च राशि मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे। वैसे देखा जाए तो मंगल एक राशि में लगभग 45 दिनों तक का समय व्यतीत करते हैं, लेकिन जब मंगल के गोचर की चर्चा की जाती है तो दोस्तों सदैव इसकी चर्चा बृहद रूप से होती है, क्योंकि मंगल कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, जो पुरुषार्थी हैं, जो पुरुषार्थ में विश्वास करते हैं, कर्म में विश्वास करने वाले हैं, उनके लिए मंगल के गोचर को समझना बेहद ही ज़्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि मंगल हिम्मत है, शक्ति है मंगल, पराक्रम, हथियार, ऊर्जा, वाद विवाद, क्रोध और अहंकार है मंगल। अपने इन्हीं कारकत्वों के कारण हमारे जीवन के विभिन्न पहलुओं को नियंत्रित करते हैं। कुंडली में मंगल का बलवान होना जातक को साहसी प्रवृत्ति का बना देता है, किसी से न दबने वाला, सदैव मेहनत में विश्वास रखने वाला। अगर वहीं मंगल कमजोर पड़ जाता है, पीड़ित पड़ जाता है, तो जातक सबसे पहले तो दब्बू प्रवृत्ति का बन जाता है, परेशानियों से शीघ्र घबरा जाता है। इसलिए मंगल का हर किसी की कुंडली में बलवान होना बेहद ही ज़्यादा जरूरी माना जाता है। और यह जो धनु राशि है दोस्तों, इस राशि में मंगल अपने आप को बेहद ही ज़्यादा शक्तिशाली और प्रभावशाली बना करके आपको परिणाम प्रदान करने लगते हैं। तो ऐसे में मंगल का धनु राशि में गोचर करना आपके लिए अद्भुत परिणाम देने वाला साबित होगा। इसलिए आज के इस कार्यक्रम को अंत तक देखने का प्रयास कीजिए। अगर आप भी एक मकर राशि के जातक हैं, निश्चित तौर पर इस गोचर काल में कुछ बातों का तो ध्यान आपको रखना ही है, लेकिन विशेष तौर पर कुछ मामलों में आपको सफलता की प्राप्ति होगी, लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। और अंत में मंगल महाराज के इस गोचर काल को बेहतर बनाने के लिए, श्रेष्ठ बनाने के लिए कौन सा उपाय आपको करना चाहिए, हर एक जानकारी विस्तार के साथ आपको बताने का प्रयास करेंगे। इसलिए कार्यक्रम को अंत तक देखिए। और अगर आप अपनी जन्म कुंडली पर हमसे परामर्श लेना चाहते हैं तो वीडियो के अंदर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नंबर मिल जाएगा।
जहां से आप संपर्क करके अपनी जन्म कुंडली का विस्तार पूर्वक अध्ययन करवा सकते हैं। देखा जाए तो मंगल यहाँ पर उच्च अभिलाषी होकर के धनु राशि में गोचर कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों पहले से ही इस राशि में सूर्य की मौजूदगी, उनके ऊपर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि, तो पहले से ही यह राशि और यह भाव ऑलरेडी बेहद ही ज़्यादा मजबूत हुआ पड़ा है और ऊपर से यहाँ पर सेनापति मंगल का आ जाना तो फिर कहना ही नहीं, यह और ज़्यादा श्रेष्ठ और अद्भुत परिणाम देने वाला साबित होगा। सबसे पहले तो यहाँ पर मंगल और सूर्य युति बना करके आपके लिए पराक्रम योग का निर्माण करेंगे और ऊपर से इन दोनों के ऊपर देवगुरु बृहस्पति जैसे शुभ ग्रह की दृष्टि का पड़ना तो फिर कहना ही नहीं। इसके अलावा इस राशि में गोचर करते हुए मंगल शनिदेव के साथ तीसरे ग्यारहवें का संबंध बनाएंगे, लाभ का संबंध, और राहु के साथ केंद्र का संबंध बनाएंगे। यानी कि कुल मिलाकर के देखा जाए तो गोचर कुंडली में यह स्थिति अत्यंत ही श्रेष्ठ, बेहतर, प्रॉफिटेबल और अद्भुत बनने वाली है। तो दोस्तों देखिए, मूल रूप से आप लोगों के लिए, मकर राशि वालों के लिए मंगल का यह जो गोचर है, यह आपकी गोचर कुंडली में आपकी राशि से बारहवें स्थान में हुआ है। वैसे देखा जाए तो इस गोचर को आपके लिए एकदम बहुत ही श्रेष्ठ तो नहीं कहा जा सकता। मंगल का बारहवें स्थान में गोचर करना कहीं ना कहीं आपके जीवन में चुनौतियों को, आपकी परेशानियों को बढ़ाने वाला साबित होगा। लेकिन गोचर कुंडली में अगर अन्य ग्रहों की स्थिति को इस समय समझा जाए तो वह आपके लिए काफ़ी श्रेष्ठ रहने वाली है। हालांकि अभी साढ़े साती भी आपको चल रही है, इसलिए मानसिक रूप से अशांत, टेंशन, तनाव आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन देवगुरु बृहस्पति और राहु की प्लेसमेंट गोचर कुंडली में आपकी राशि से काफ़ी बेहतर है। फिर भी मंगल के इस गोचर काल को बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ आपके लिए नहीं कहा जा सकता। थोड़ी परेशानी आपको अवश्य ही फेस करनी पड़ेगी। सबसे पहले तो इस समय आपको अपने पारि-, पारिवारिक जीवन में आपसी तालमेल बेहतर करने की आवश्यकता है। इस समय परिवार के मध्य वैचारिक मतभेद, वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है और इसमें सबसे बड़ा भूमिका होगा आपकी वाणी की कड़वाहट। जी हाँ, इस समय अपने वाणी पर आपको नियंत्रण रखना है, अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना है, अन्यथा आप अपनी वाणी की कड़वाहट और क्रोध के दुष्प्रभाव के कारण खुद ही अपने मान सम्मान और प्रसिद्धि को गिरा सकते हैं। इसलिए जितना ज़्यादा हो सके वाणी पर, क्रोध पर तो नियंत्रण कीजिए ही कीजिए, साथ में इस समय आपको अपने खान पान पर भी नियंत्रण रखना है। इसके अलावा दोस्तों, इस समय आपको बिल्कुल भी जल्दबाजी में कोई भी कदम नहीं उठाना है, धैर्य के साथ आगे बढ़ते चले जाइए। निश्चित तौर पर यह समय आपको लाभ की प्राप्ति करवाएगा। हालांकि यहाँ पर पॉजिटिव पॉइंट यह है कि अगर आप विदेश वगैरह से जुड़ करके कारोबार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। हालांकि फिर भी मैं यही सलाह दूंगा कि जितना ज़्यादा हो सके इस समयावधि में आप अपने आप को समझने का प्रयास कीजिए। यह गोचर कोई एकदम ज़्यादा श्रेष्ठ परिणाम देने वाला साबित नहीं होगा। संभव है इस समय आपका बना बनाया हुआ कार्य बिगड़ जाए। विद्यार्थियों के लिए भी शिक्षा के क्षेत्र में इस समय थोड़ा ज़्यादा ही संघर्ष करना पड़ेगा। तो वहीं व्यय की स्थिति अनवरत बनी रहेगी। इस गोचर काल के दौरान अचल संपत्ति से संबंधित कार्यों से आपको बचने की आवश्यकता है। बेवजह से वाद विवाद की संभावना दिखाई दे रही है। तो कुल मिलाकर के मैं आपको यही सलाह दूंगा कि बहुत सचेत रहिए। मकर राशि के जातक इस गोचर काल के दौरान एकदम ज़्यादा आपके लिए उत्तम नहीं है। अगर आपके वार्षिक राशिफल को देखेंगे तो उसमें स्थिति मैंने आपके लिए काफ़ी अच्छी बताई है और आने वाले समय में भी बताऊंगा कुछ वार्षिक राशिफल के और कुछ भाग बचा हुआ है उसको लेकर के, और देवगुरु बृहस्पति की चर्चा भी आगे की जाएगी जिसके बारे में भी काफ़ी हद तक आपको लाभ की स्थिति मिलेगी। तो ऐसे में दोस्तों अगर देखा जाए तो हालांकि यह समय आपके लिए मंगल के गोचर का उतना अच्छा नहीं कहा जा सकता, लेकिन गोचर कुंडली में अन्य ग्रहों की स्थिति और देवगुरु बृहस्पति का आपके जीवन में सकारात्मक परिणाम देना, तो ऐसे में ज़्यादा समस्या नहीं होगी। और मंगल का गोचर भी ज़्यादा दिनों के लिए नहीं होता, मूल रूप से 45 दिनों तक के लिए ही होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर 45 दिनों में ही मंगल बहुत कुछ कर जाते हैं, इसलिए कुछ बातों का आपको विशेष तौर पर यहाँ पर ध्यान रखने की आवश्यकता है। यह आपके जीवन का एक रूल होना चाहिए कि इस समय आप बिल्कुल अपने आप पर नियंत्रण कर लीजिए। जितना ज़्यादा हो सके वाद विवाद से बचिए, वैचारिक मतभेद से बचने का प्रयास कीजिए। कोई भी फैसला आपको जल्दबाजी में नहीं लेना है। और मंगल के पास जो तीन दृष्टियां हैं वह आपके लिए भी थोड़ी बहुत नेगेटिव कारक हो सकती है। चौथी दृष्टि सातवें भाव पर पड़ेगी और सातवीं दृष्टि आठवें पर, तो ऐसे में यहाँ पर पारिवारिक जीवन में कलह क्लेश, राहु का प्रभाव भी रहेगा। तो ऐसे में पार्टनरशिप, व्यापार इत्यादि के क्षेत्र में भी थोड़ी सावधानी बरतिए। जीवन साथी के साथ आपको इस समय थोड़ा सा अपने रिश्ते को बेहतर बनाने का प्रयास करना चाहिए। जीवन साथी के सेहत पर इसका बुरा असर पड़ सकता है। इस समय जितना ज़्यादा हो सके आपसी सामंजस्य और अपने पार्टनर की सेहत का ख्याल रखिए। बाकी देखा जाए तो भाई बहनों के साथ भी तालमेल उतना अच्छा नहीं दिखाई दे रहा है, इसलिए मतलब कुल मिलाकर के देखा जाए तो इन छोटी-छोटी परेशानियों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो निश्चित तौर पर 12वें स्थान में गोचर करने वाला मंगल व्यय तो कराएगा, लेकिन लाभ की स्थिति भी आपके लिए काफ़ी बेहतर तरीके से बना करके रहेगा। कुछ नए अवसर आपको प्राप्त होंगे, क्योंकि यह सभी के लिए पुरुषार्थ, पराक्रम, मेहनत है। तो कैसे 12वें स्थान पर गोचर करते हुए एकदम ज़्यादा खराब हो सकते हैं। आपको अवश्य ही लाभ देंगे सफलता के क्षेत्र में, नौकरी के क्षेत्र में, खास करके जो विदेश जाना चाहते हैं, विदेश में ज़बरदस्त उन लोगों को सफलता की प्राप्ति होगी, भौतिक सुख साधनों की वृद्धि कराने वाले साबित होंगे। इसलिए इस गोचर काल को आपके लिए लगभग सेवेंटी टू थर्टी कहा जा सकता है, यानी कि 30% आपके जीवन में अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा 30%, लेकिन 70% सावधानी बरतने वाला यह गोचर साबित होगा। आप हनुमान जी की शरण में चले जाइए, हनुमान जी की आराधना कीजिए, उनके मंत्रों का जाप कीजिए, हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए। इस गोचर काल को आप जितना ज़्यादा हो सके अपने फेवर में बनाने के लिए हनुमान जी को अपने आप को समर्पित कर दीजिए। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। फिर मिलेंगे एक नए और ताज़ा एपिसोड में, तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार।